डॉक्टर यतिन मेहता, अब देखिए AstraZeneca को लेकर तो कुछ रिसर्च भी हो रही है, उन्होंने कुछ एविडेंसेस भी दिए हैं, कुछ हद तक माना भी है। ये तो covishield की बात हो गई, Covaxin भी तो लगी है ना, साढ़े छत्तीस करोड़ लोगों को, साढ़े छत्तीस करोड़ डोजेस लगी हैं, तो मतलब पंद्रह सत्रह करोड़ लोगों को Covaxin भी लगी है। क्या उस बाबत उसके आफ्टर इफेक्ट्स को लेकर कोई हमने स्टडी की? क्या वो जरूरी हो जाती है इस एक्सेप्टेंस के बाद? अब डॉक्टर संजय राय कह रहे हैं कि मेडिकल कम्युनिटी तो जानती थी, पर भाई आम आदमी के सामने, मेरे जैसे आदमी के सामने तो ये पहली बार खबर आ रही है ना।
नहीं संदीप जी, ऐसा है कि हर वैक्सीन की साइड इफेक्ट होती है और जब पेंडेमिक हुआ, जब महामारी हुई, तो उस वक्त तो हम, मैं मानता हूं कि थोड़ा जल्दी में वैक्सीन अप्रूव हुए थे, क्योंकि डॉक्टर साहब ने अच्छी तरह एक्सप्लेन किया है कि कितनी डेथ्स को सेव करना था, इसलिए हमें ये ज़रूरी था कि ये जल्दी में हम वैक्सीन अप्रूव करें। उस टाइम काफ़ी सेफ थे। अब डेटा, वो जो आईसीएमआर का डेटा आया था, सत्ताईस हज़ार मरीज़ का डेटा आया था covishield का, और उसमें उन्होंने सेफ उनको मिल, मिला था। लेकिन मैं मानता हूं कि कॉम्प्लिकेशंस का इंसिडेंस हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा हो, और अब हमारे पास इतना डेटा है जिससे हम प्रॉपरली एनालाइज कर सकते हैं।
Covaxin का भी डेटा है क्या हमारे पास?
को अभी पैंडेमिक भी नहीं है, अभी वो
डॉक्टर यतिन मेहता, Covaxin का डेटा है क्या? आईएसएमआर, आईसीएमआर की एक सेकंड सुनिए ना, आईसीएमआर की जो स्टडी हुई है, तथाकथित स्टडी, सात सौ उनतीस केस और दो हज़ार नौ सौ सोलह controls were included in the analysis.
Covaxin का भी डेटा होगा। को, को जी
ये पार्लियामेंट में रिपोर्ट दी गई। सात सौ उनतीस लोगों पर एनालिसिस करके क्या हम किसी निष्कर्ष तक, नतीजे तक पहुंच सकते हैं कि जी युवाओं में यकायक ये जो
नहीं, जो covishield का जो था वो सत्ताईस हजार का पब्लिश था,
सवाल वहां पर यह उठने लगा था कि युवाओं में यकायक सडन डेथ की खबरें बढ़ने लगी हैं कि नहीं नहीं कोई कोरिलेशन नहीं है।
सात सौ नहीं, देखिए एल्डरली पॉपुलेशन में हो सकता है थ्रोम्बोसिस का इंसिडेंस ज़्यादा हो, लेकिन उनमें risk of death is also very high because of Covid अगर होता है तो। लेकिन अभी ये दोनों को हमें मोर ज़्यादा ज़्यादा नंबर में एनालाइज करके देखना चाहिए कि ये सचमुच सिचुएशन सीरियस है कि अब इतनी सीरियस नहीं है, क्योंकि मौतें जो काफ़ी हुई थी जिनको वैक्सीन नहीं लगे थे, और वैक्सीन की वजह से लाखों और करोड़ों जानें हमने बचाई हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन हाँ, मैं मानता हूं कि हमें अभी और
अभी तक जो जानकारी अब हमारे सामने आ रही है doctor Yatin Mehta, is it just the tip of the iceberg कि अभी और कुछ हमारी धड़कनें बढ़ाने वाले आंकड़े तो नहीं आ जाएंगे?
जी <laughs> नहीं, मुझे नहीं लगता कि इतना कोई धड़कने बढ़ाने वाले कोई ज़्यादा खतरा है। और कुछ कुछ केसेस होंगे, हार्ट अटैक से लोग मरते ही हैं, चाहे उन्होंने वैक्सीन लगवाया कि नहीं लगवाया कि कोई और वैक्सीन लगाया। इसलिए वो ज़रूरी नहीं कि कोरिलेशन हो। मैं नहीं कहता कि कोरिलेशन नहीं होगा, लेकिन इतने कोई खतरे वाले मैं मरीज कोई ना मैं देखता हूँ, ना कोई पैनिक वाली बात है। पर यस, डेटा को एनालाइज आप अच्छी तरह आईसीएमआर को पूरा लार्जर नंबर्स करना चाहिए।
क्या आपको लगता है, और ये राजनीतिक सवाल नहीं है, पर सरकार की तरफ से अब क्लियर कट कुछ संदेश आने चाहिए? सरकार है, स्वास्थ्य मंत्रालय है, एम्स है, आईसीएमआर है, कि भाई कोई घबराने की जरूरत नहीं है, ये राजनीतिक जो आरोप प्रत्यारोप है इनको हावी नहीं होने देना चाहिए। भाई आदमी है, जान है तो जहान है ना, आदमी घबराता है, उसको ऐसी खबर मिलती है तो।
बिल्कुल सही बात है। और संदीप जी, आपको मैं अप्रिशिएट करता हूं कि इस गर्म माहौल में आप नॉन पॉलिटिकल डिस्कशन करवा रहे हैं, लेकिन इस वक्त भी हेल्थ मिनिस्ट्री को या आईसीएमआर को कुछ स्टेटमेंट्स वगैरह देने चाहिए जिससे पैनिक सिचुएशन क्रिएट ना हो। राजनीति को एक तरफ साइड पे रख दीजिए, इन लोगों को अपना काम ठीक से करना चाहिए और अभी से पब्लिक को दिलासा दिलाइए कि कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं है और कुछ हुआ तो हम बताएंगे आपको।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।